दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं टॉप 28 GK के ऐसे एमसीक्यूज़ जो कि परीक्षाओं में हर बार पूछे जाते हैं। आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगी और ये वीडियो रात में 9 बजे only top study YouTube channel पर हर रोज़ आती है। तो आप इस वीडियो को हर रोज़ देखिए और डेली बेसिस पर नए नए क्वेश्चंस आते हैं, बहुत ही बेहतरीन। आप वो सारे क्वेश्चंस के आंसर बताने की कोशिश करिए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, दक्कन पास निम्न में से किसके मध्य स्थित है? आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पहले से पता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। <clears throat> तो राइट आंसर रहेगा दोस्तों दक्षिण अंडमान और लघु अंडमान, यानी कि पहले क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा भाई। दूसरा क्वेश्चन है, भोपाल में गैस त्रासदी किस गैस के कारण घटी थी? दूसरे क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? भोपाल में गैस त्रासदी किस गैस के कारण घटी थी? तो दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा मिथाइल आइसोसाइनेट, यानी कि दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। यह आपको याद रखना है। तीसरा क्वेश्चन है, भारत में सबसे पहले बिजली किस शहर में आई थी? सेशन बहुत ही अच्छा होगा, अगर आप लोग आंसर कमेंट बॉक्स में बताएंगे तो बहुत मज़ा आएगा। चलिए आंसर बताइए तीसरे क्वेश्चन का क्या रहेगा। सबसे पहले बिजली दोस्तों किस शहर में आई थी? तो राइट आंसर इज कोलकाता में, ठीक है। तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये नोट कर लेना। शैवालों के अध्ययन से जुड़ी वनस्पति शास्त्र की शाखा का क्या नाम है? क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर क्या रहेगा? फाइकोलॉजी, यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर हो जाएगा बी, नोट कर लेना भाई। क्वेश्चन नंबर फाइव है, टेस्ट ट्यूब बेबी का अर्थ क्या है? तो पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा ट्यूब में निषेचन होना, यानी कि पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी Master PDF ले सकते हैं मात्र एक सौ सत्तर रुपये में। Master PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करना है, पेमेंट करना है, PDF आपको डायरेक्टली मिल जाएगी, ठीक है। और PDF के अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए, आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। छठा क्वेश्चन है, यात्रियों का राजकुमार किसे कहा जाता है?
देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा दोस्तों? तो यहाँ पर सही आंसर रहेगा हेनसांग को यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है। छठे क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा भाई। सातवां क्वेश्चन, ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है? तो जितने भी हमारे इंटेलिजेंट स्टूडेंट हैं फटाफट आंसर बताएंगे कमेंट बॉक्स में। ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है? तो सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा यमुना नदी के। ठीक है, सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। पका हुआ आम खाने से कौन सी बीमारी होती है? आठवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दोस्तों शुगर, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। नौवां क्वेश्चन है, सिकंदर और पोरस की सेनाओं के बीच प्रसिद्ध युद्ध किस नदी के किनारे हुआ था? नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? सिकंदर और पोरस की सेनाओं के बीच प्रसिद्ध युद्ध किस नदी के किनारे हुआ था? नौवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दोस्तों झेलम नदी के, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा बी। त्रिशूल पर्वत शिखर किस भारतीय राज्य में अवस्थित है? दसवें क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा दोस्तों? बिल्कुल उत्तराखंड यहाँ पर राइट आंसर रहेगा। दसवें क्वेश्चन का सही आंसर इज सी। एक ही राज्य में बहने वाली भारत की सबसे लंबी नदी। सेशन आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक भी करते रहिएगा और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ में। ठीक है, ये वीडियो आपकी आती है रात में नौ बजे regular only top study YouTube channel पर। इसकी प्लेलिस्ट का लिंक <clears throat> नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से देख सकते हैं। ग्यारहवें क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा एक ही राज्य में बहने वाली भारत की सबसे लंबी नदी लूनी नदी है। सी राइट आंसर हो जाएगा। बारहवां क्वेश्चन, भारत में सबसे महंगा होटल किस शहर में स्थित है? भारत में सबसे महंगा होटल किस शहर में स्थित है? तो दोस्तों बारहवें क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा सबसे महंगा होटल है दोस्तों मुंबई में, यानी कि A is the right answer. तेरहवां क्वेश्चन है, द्वितीय अशोक किसे कहा जाता है? द्वितीय अशोक किसे कहा जाता है? तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही आंसर रहेगा कनिष्क को, यानी कि C is the right answer.
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, काजू का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? काजू का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही आंसर रहेगा भारत, यानी कि C is the right answer. Question number fifteen है, नालंदा विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? नालंदा विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? पंद्रहवें क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा दोस्तों बिहार में, यानी कि C is the right answer. Question number sixteen है, अम्ल क्रियाशील धातुओं के साथ अभिक्रिया करके निम्नलिखित में से कौन सा गैस उत्पन्न करता है? तो सोलहवें क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा हाइड्रोजन, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों ए राइट आंसर। ठीक है, hydrogen is the right answer. सत्रहवां क्वेश्चन है, बुद्ध, धम्म और संघ मिलकर क्या कहलाते हैं? सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा त्रिरत्न, यानी कि A is the right answer. अठारहवां क्वेश्चन है, प्रसिद्ध बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना किस भाषा में की गई थी? अठारहवें क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा दोस्तों प्रसिद्ध बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना किस भाषा में की गई थी? तो राइट आंसर इज पाली भाषा में। अठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। उन्नीसवां क्वेश्चन है, प्रसिद्ध अरबी लेखक अलबरूनी किसके साथ भारत आया? तो उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा मोहम्मद गजनवी के साथ। उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, यह है आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर बीस है, किस राष्ट्रीय उद्यान को पक्षियों का स्वर्ग कहा जाता है? बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा केवलादेव घाना नेशनल पार्क, यानी कि A is the right answer. इक्कीसवां क्वेश्चन है, किस शासक के सिक्के संगीत के प्रति प्रेम दर्शाते हैं? इक्कीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दोस्तों समुद्रगुप्त, यानी कि इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा।
काले वस्त्रों के मुकाबले श्वेत वस्त्र शीतल क्यों होते हैं? राइट आंसर रहेगा उनके पास जो भी प्रकाश पहुंचता है उसे वे परिवर्तित कर देते हैं। बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा भाई। तेईसवां क्वेश्चन है, मौर्य साम्राज्य की राजधानी कहाँ स्थित थी? मौर्य साम्राज्य की राजधानी कहाँ स्थित थी? तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा पाटलिपुत्र, यानी कि option A is the right answer. चौबीसवां क्वेश्चन है, भारत में सबसे ज़्यादा नारियल किस राज्य में उगाए जाते हैं? भारत में सबसे ज़्यादा नारियल दोस्तों किस राज्य में उगाए जाते हैं? तो चौबीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कर्नाटक, सी राइट आंसर रहेगा। प्राचीन भारत में कौन सी एक लिपि दाएं से बाएं ओर लिखी जाती थी? पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा खरोष्ठी लिपि। ठीक है, पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। छब्बीसवां क्वेश्चन है, ईईजी का प्रयोग किसकी गतिविधि दर्ज करने के लिए किया जाता है? तो राइट आंसर रहेगा मस्तिष्क की, यानी कि C is the right answer. सत्ताईसवां क्वेश्चन है, पशुओं में मिल्क फीवर बीमारी किसकी कमी के कारण होती है? सत्ताईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कैल्शियम की, यानी कि A is the right answer. अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, बुद्ध को ज्ञान कहाँ प्राप्त हुआ था? अट्ठाईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा बोध गया में, यानी कि B is the right answer. अब 28 में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर बताएगा। त्रिशूल पर्वत शिखर किस भारतीय राज्य में अवस्थित है? ये आप लोगों के लिए टेस्ट क्वेश्चन है, इसका भी आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। ठीक है, only top study app download नहीं किया तो डाउनलोड करिए और 5 स्टार की रेटिंग भी जरूर करिएगा।
प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी Master PDF ले सकते हैं मात्र एक सौ सत्तर रुपये के अंदर। इसमें आपको सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। Master PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सएप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप डायरेक्टली PDF प्राप्त कर सकते हैं। सेशन आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।